jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में कक्षा तीन से सात के बच्चों के लिए 31 मार्च को होगी विशेष परीक्षा। Jharkhand के सरकारी एवं सहायता प्राप्त स्कूलों में पढ़ाई कर रहे बच्चों के शैक्षणिक स्तर के आकलन के लिए विशेष परीक्षा 31 मार्च को ली जाएगी। इस विशेष परीक्षा का उद्देश्य यह पता करना है कि कोरोना के कारण स्कूलों के बंद रहने से बच्चों के शैक्षणिक स्तर में कितनी गिरावट आई है। यह परीक्षा कक्षा तीन से सात के बच्चों के लिए ली जाएगी, जिसके संबंध में सभी जिलों को निर्देश जारी कर दिया गया है। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद की निदेशक किरण कुमारी पासी द्वारा जारी निर्देश के अनुसार तीसरी व चौथी के बच्चों की परीक्षा उत्तर पुस्तिका पर ली जाएगी, जबकि पाँचवीं से सातवीं कक्षा के बच्चों की परीक्षा ओएमआर सीट पर ली जाएगी। झारखंड पंचायत चुनाव का मामला सुप्रीम कोर्ट। Jharkhand के गिरिडीह से सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी ने झारखंड पंचायत चुनाव में पिछड़ा वर्ग को आरक्षण देने की मांग को लेकर सर्वोच्च न्यायालय में याचिका दायर की है। इसमें Jharkhand सरकार व राज्य निर्वाचन आयोग को पार्टी बनाया गया है। याचिका में कहा गया है कि Jharkhand सरकार पिछड़ा वर्ग को आरक्षण दिए बगैर पंचायत चुनाव कराना चाहती है, जबकि ट्रिपल टेस्ट के तहत कमीशन गठित कर पिछड़ा वर्ग का इंपीरियल डाटा इकट्ठा करना है। सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई याचिका में कहा गया है कि सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के आलोक में पंचायत चुनाव कराने से पहले राज्य सरकार को पिछड़ा वर्ग को पंचायत चुनाव में आरक्षण देने के लिए ट्रिपल टेस्ट करवाने वाली कमेटी का गठन अनिवार्य है। गवर्नर ने पांच डॉक्टरों पर केस करने का दिया था आदेश, डीसी ने एक का नाम हटाया। राज्यपाल रमेश बैस ने रेड क्रॉस सोसाइटी में वित्तीय अनियमितता की शिकायत पर कमेटी को तत्काल प्रभाव से भंग कर इसमें संलिप्त पांच डॉक्टरों पर एफआईआर दर्ज करने का निर्देश दिया था, लेकिन लगभग एक माह के बाद Ranchi के उपायुक्त सह Indian Red Cross Society Ranchi शाखा के अध्यक्ष ने सोसाइटी के कार्यवाहक अध्यक्ष को डॉक्टर अशोक कुमार प्रसाद का नाम हटाकर चार डॉक्टरों पर ही एफआईआर करने का निर्देश दिया। राज्यपाल श्री बैस ने इक्कीस फरवरी 2022 को रेड क्रॉस सोसाइटी की Ranchi शाखा कमेटी को भंग कर दोषी पाए गए डॉक्टर सुशील कुमार, तत्कालीन सचिव डॉक्टर उषा नरसिया, तत्कालीन सदस्य अशोक कुमार प्रसाद, सदस्य डॉक्टर जयप्रकाश गुप्ता व कोषाध्यक्ष मलकेट सिंह के विरुद्ध कानूनी कार्रवाई एवं एफआईआर का आदेश दिया था। Ranchi गोड्डा एक्सप्रेस को हरी झंडी। Ranchi से गोड्डा जाने वाले यात्रियों को परेशानी का सामना नहीं करना होगा, क्योंकि रेलवे ने Ranchi गोड्डा एक्सप्रेस के परिचालन को हरी झंडी दे दी है। तो वहीं अब Ranchi Dumka एक्सप्रेस को भी गोड्डा तक विस्तार करने का निर्णय लिया गया है। जानकारी के मुताबिक Ranchi गोड्डा एक्सप्रेस का परिचालन अप्रैल माह में किसी भी दिन शुरू हो जाएगा। यह इंटरसिटी ट्रेन नंबर अठारह छः सौ बीस गोड्डा रेलवे स्टेशन से शाम चार बजकर पैंतीस मिनट से खुलेगी। ट्रेन Dumka व जसीडीह के रास्ते अगले दिन अहले सुबह तीन बजकर पचपन मिनट पर Ranchi पहुंचेगी।
Ranchi के एसएसपी ऑफिस का क्लर्क पाँच हजार रिश्वत लेते गिरफ्तार। Jharkhand में रिश्वतखोरों के खिलाफ एसीबी को लगातार सफलता मिल रही है। इसी क्रम में मंगलवार को Ranchi के भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो एसीबी के टीम ने Ranchi एसएसपी के कार्यालय में कार्यरत लिपिक दीपक को पाँच हजार रुपये घूस लेते रंगे हाथ गिरफ्तार कर लिया है। एसीबी रिश्वत लेने वालों के खिलाफ लगातार कार्रवाई कर रही है। रिश्वत लेने की शिकायत जैसे ही भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो को मिलती है, इसकी पुष्टि के बाद उसकी गिरफ्तारी को लेकर जाल बिछाया जाता है। इसके बाद उसे रंगों हाथ रिश्वत लेते गिरफ्तार कर लिया जाता है। मौसम विभाग ने लू को लेकर किया येलो अलर्ट जारी। Jharkhand में 2 अप्रैल तक मौसम साफ रहेगा, लेकिन इस दौरान धूप अपना तेवर दिखाएगी। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो मंगलवार 29 मार्च से 1 अप्रैल तक राज्य के विभिन्न जिलों में लू चल सकती है। मौसम विभाग ने इसे लेकर अलर्ट जारी किया है। इसके अनुसार बच्चों और बुजुर्गों को धूप से बचने की सलाह दी गई है। लू से बच्चों और बुजुर्गों को ज़्यादा खतरा है, ऐसे में उन्हें धूप में देर तक खड़ा नहीं रहने की सलाह भी दी गई है। डॉक्टर गिरधारी राम गंझू को मिला मरणोपरांत पद्मश्री पुरस्कार। नागपुरी साहित्य को अलग पहचान दिलाने वाले प्रख्यात विद्वान डॉक्टर गिरधारी राम गंझू की पत्नी सरस्वती गंझू को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने मरणोपरांत पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया। ये सम्मान सोमवार को दिया गया। कुछ महीनों पहले ही उन्होंने रिम्स में अंतिम सांस ली थी। उनके परिवार में पत्नी के अलावा दो बेटे और एक बेटी हैं। बता दें कि भारत सरकार ने गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर इसकी घोषणा की थी। ये सम्मान उन्हें साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में विशेष योगदान के लिए दिया गया। ओबीसी आरक्षण को लेकर राज्यपाल से तेली समाज की मांग। Jharkhand प्रदेश तेली समाज एवं छोटा नागपुरिया तेली उत्थान समाज का संयुक्त प्रतिनिधिमंडल सोमवार को राज्यपाल रमेश बैस से मिला। प्रतिनिधिमंडल ने ओबीसी का आरक्षण 14 प्रतिशत से बढ़ाकर 27 प्रतिशत करने के बाद राज्य में पंचायत चुनाव कराने की मांग की। इसके अलावा छोटा नागपुरिया तेली को आदिवासी का दर्जा, राज्य के विधानसभा क्षेत्र का पुनः परिसीमन कर 140 करने, राज्य में जातीय जनगणना कराने, 1932 के खतियान पर नियोजन नीति बनाने, छत्तीसगढ़ की तर्ज पर राज्य में भी तेली घानी बोर्ड का गठन करने की मांग की गई। प्रतिनिधिमंडल में कांग्रेस विधायक अम्बा प्रसाद मौजूद थे। बंधु तिर्की की विधायकी खत्म। लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के तहत अब तक Jharkhand के चार विधायकों की सदस्यता जा चुकी है। अधिनियम में प्रावधान है कि दो साल से अधिक की सजा होने के बाद जनप्रतिनिधि की विधानसभा या लोकसभा की सदस्यता चली जाएगी। इसी अधिनियम के तहत बंधु तिर्की की भी सदस्यता भी खत्म हो जाएगी। कोर्ट में सुनवाई के बाद सोमवार से उन्हें तीन साल की सजा मिली है। राज्य में सबसे पहले इस अधिनियम के तहत आजसू विधायक कमल किशोर भगत की सदस्यता चली गई थी।
जेएसएससी उत्पाद सिपाही 2018 के अभ्यर्थी 2022 की परीक्षा में ले सकेंगे भाग। Jharkhand उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता के विज्ञापन संख्या चार बाईस दो हज़ार अठारह की परीक्षा में शामिल सभी अभ्यर्थियों को Jharkhand हाई कोर्ट से बड़ी राहत मिल गई है। हाई कोर्ट के जस्टिस राजेश शंकर की अदालत ने कट ऑफ डेट को लेकर दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए विज्ञापन संख्या चार दो हज़ार अठारह की परीक्षा में शामिल सभी अभ्यर्थियों को उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा 2022 में शामिल कराने का आदेश दिया। अदालत ने कहा कि जो अभ्यर्थी वर्ष 2018 के उत्पाद सिपाही परीक्षा में शामिल हुए थे, वह सभी वर्ष 2022 के उत्पाद सिपाही परीक्षा में भी शामिल होंगे। हालाँकि अदालत ने यह भी कहा है कि इस रिट याचिका के अंतिम फैसले से परीक्षा फल प्रभावित होगा। मामले की अगली सुनवाई अब 27 अप्रैल को होगी। धनबाद जज मौत मामला। धनबाद के अपर जिला व सत्र न्यायाधीश अष्टम उत्तम आनंद के मौत मामले की सुनवाई सोमवार को सीबीआई के विशेष न्यायाधीश तृतीय रजनीकांत पाठक की अदालत में हुई। अदालत में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जेल में बंद ऑटो चालक लखन कुमार वर्मा व उसके सहयोगी राहुल कुमार वर्मा की पेशी कराई गई। अभियोजन की ओर से सीबीआई के लोक अभियोजन ने साक्षी सीएफएसएल के प्रिंसिपल साइंटिस्ट प्रमोद कुमार सिंह की गवाही कराई। उन्होंने अदालत को बताया कि वह क्राइम सीन रिक्रिएट में शामिल थे। वह क्राइम सीन पर दो बार गए थे। यह धक्का जानबूझकर मारा गया है। Jharkhand कैबिनेट की बैठक कल। Jharkhand कैबिनेट की बैठक बुधवार को अहम बैठक होने वाली है। इस अहम बैठक में कई बड़े फैसलों पर नजर होगी। Jharkhand मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग ने सूचित किया है कि कल Ranchi में स्थित Jharkhand मंत्रालय के कैबिनेट कक्ष में शाम चार बजे यह बैठक होगी। Jharkhand में स्थानीय नीति राज्य बजट सत्र के दौरान काफ़ी चर्चा में रही। उम्मीद है कि स्थानीय नीति को लेकर इस अहम बैठक में चर्चा होगी। Jharkhand के मुख्यमंत्री hemant सोरेन ने भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा था कि राज्य की स्थानीय नीति Jharkhand के लोगों की भावना के अनुरूप ही बनेगी। राज्य सरकार विभिन्न सर्वे का अध्ययन कर राज्य के अंदर समन्वय व व्यापक सहमति बनाते हुए ही स्थानीय नीति लागू करेगी। आपको बता दें कि 25 मार्च को Jharkhand बजट सत्र समापन हो चुकी है। इसके बाद ये मंत्रिपरिषद की बैठक स्थानीय नीति को लेकर काफ़ी अहम साबित हो सकती है। जेजेएमपी के पूर्व सदस्य की पत्नी व बच्चे की हत्या। जेजेएमपी के सुप्रीमो सुकरा उरांव की हत्या मामले में फरार जेजेएमपी के पूर्व सदस्य अमरजीत की पत्नी व तीन वर्षीय बच्चे की जेजेएमपी संगठन के नक्सलियों ने बीती रात गोली मारकर हत्या कर दी। घटना जनवल गाँव के कंचन मोड़ के समीप की है। भागने के दौरान अमरजीत के पीठ पर भी गोली लगी है। किसी तरह जान बचाकर भागे अमरजीत ने जनावल गाँव के एक घर में छुपकर अपनी जान बचाई। घटना की सूचना मिलने पर पुलिस ने मौके से मां बेटी के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए गुमला सदर अस्पताल स्थित पोस्टमार्टम में भेज दिया है।
लोहरदगा पुलिस की बड़ी सफलता। Jharkhand में लोहरदगा पुलिस ने नक्सल विरोधी अभियान के दौरान एक बार फिर बड़ी सफलता प्राप्त की है। भाकपा माओवादी संगठन के नक्सलियों द्वारा सुरक्षा बलों को नुकसान पहुंचाने की नीयत से जंगल पहाड़ी क्षेत्र में छिपाकर रखे गए भारी मात्रा में विस्फोटक को पुलिस ने बरामद किया है। विस्फोटकों में चार बंडल कोडेक्स वायर शामिल है। यह इतना ज़्यादा विस्फोटक है कि इससे काफ़ी ज़्यादा क्षति पहुंचाई जा सकती है। कोडेक्स वायर का इस्तेमाल लैंडमाइन के लिए किया जाता है। मैट्रिक व इंटर परीक्षा में जैक मॉडल सेट पेपर के 90 प्रतिशत प्रश्न। गर्मी के इस मौसम में सोमवार को मैट्रिक व इंटर के परीक्षार्थियों को राहत की सांस मिली है। अब की बार जो प्रश्न पूछे गए हैं उनमें से 90 प्रतिशत प्रश्न जैक के द्वारा गत दिनों जारी किए गए मॉडल सेट पेपर के अनुरूप थे। प्रश्न पत्र देखकर बच्चों में हर्ष का माहौल था। परीक्षा देकर बाहर निकले बच्चों ने कहा कि अधिकांश प्रश्न मॉडल सेट पेपर से ही पूछे गए थे, जिस कारण सवालों का जवाब देना बेहद आसान था। हालांकि सब्जेक्टिव में उन्हें थोड़ी परेशानी जरूर हुई थी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.